हमने स्विच को बंद करते ही बलब ओफ हो गया जो बहुत बेसिक है लेकिन इस स्विच के पिछे जो इलेक्रिसिटी है वह ओल्मोस्ट लाइट की स्पीड से ट्रेवल कर रही है उसको एकदम से स्टोप करने के बाद में क्या होता है उसके साथ में हमें कोई खास फरक पड़ है जो ठीक हमारे घर के स्विच जैसे ही काम करता है लेकिन जब लाइन को बंद करने के लिए इस आईसोलेटर का कनेक्शन अटाते है तो आप देखोगे की हमने आईसोलेटर का कनेक्शन हटा भी दिया फिर बी एर के थ्रू यहाँं पर इतनी हेवी इस पारकिंग तो लाइन को ब्रेक करने के लिए एक powerful device बनाई गई जिसको बोलते हैं circuit breaker यह 132 केवी से लेकर 1100 केवी तक किसी भी लाइन को ब्रेक कर सकता है एकदम safety के साथ में और लाइन में यदि कोई fault आता है तो भी यह अपने आप trip हो जाता है आप जो circuit breaker देख रहे हो वह SF6 circuit breaker है तीनो phase के लिए same mechanism होता है लेकिन यह mechanism अलग-अलग इन boosting में operate करता है जो upper terminal है वह main line से आता है और उपर की तरफ connect हो जाता है और lower terminal से circuit breaker का output निकलता है अब इन दोनों terminal के बीच में ही circuit को break करने का mechanism लगा रहता है upper terminal एकदम fix होता है कोई भी moment नहीं कर सकता है यहाँ पर road लगी रहती है वह copper की है lower terminal में भी एक copper की road लगी हुई है जो move कर सकती है यह road अंदर से खोकली होती है और उपर terminal से अपना contact बनाती है lower contact खुद तो moment नहीं कर सकता लेकिन इस copper की road को move करवाने का mechanism यहाँ पर होता है यहाँ पर लगे moving contact boosting के बाहर से operate होते हैं मानकर चलते हैं line on है और circuit breaker का contact बना हुआ है यहाँ पर दो condition है यदि line में कोई fault आ गया या फिर circuit breaker को हम manually बंद करते हैं तो दोनों ही condition में same ही process से line break होती है इस mechanism के अंदर दो spring लगी रहती है और फिलाल दोनों की दोनों spring loaded है नीचे एक relay लगी हुई है plunger system के साथ में circuit breaker के पास में एक current transformer भी लगा रहता है तो जब भी line में कोई fault आता है तो current transformer से high current flow करने लगेगा और current transformer relay को बताता है कि circuit breaker से ज़्यादा current flow कर रहा है breaker को trip करने की जरूरत है एक छोटा सा question दोस्तों आपके लिए यहाँ पर current transformer extremely high current पर operate करता है और circuit breaker में लगी हुई relay मुस्किल से 12-24 volt DC पर operate करती है फिर यह आपस में कैसे communicate करते हैं इसका direct answer तो इस वीडियो में नहीं दिया हुआ है लेकिन hint आपको आगे मिल जाएगा दोस्तों skill के जमाने में थ्योरी से काम नहीं चलता है और आप खुद internet पर research करना 3D animation का market कितना जबरदस्त explode कर रहा है हम भी दिरे दिरे एक 3D community build कर रहे हैं जहाँ पर बहुत सारे animator सीख रहे हैं और अपने experience को share कर रहे हैं यदि आप भी सीखने में interested हो तो हमारी community में आप का most welcome है description में details available है now back to the point तो CT का high current relay से flow करेगा तो relay operate होगी और इसमें लगे plunger को बाहर की side में force लगाएगी जिसकी वज़े से यहाँ पे लगी holding latch liver को free कर देगी और liver पर loaded spring का force आ रहा है तो बहुत high speed में spring इस road को नीचे की तरफ पुल करेगी और line बंद हो जाएगी लेकिन इतना आसान नहीं है इस high voltage line ने isolator को भी नहीं छोड़ा तो circuit breaker को इतनी आसानी से कैसे छोड़ देगी जब spring नीचे आएगी तो boosting के नीचे एक छोटा gearbox लगा रहता है जिससे तीनों boosting एक दूसरे से connected रहती है ताकि spring का force तीनों boosting पर equally पहुंच सके जब spring नीचे जाएगी तो इस road पर direct spring का force आता है जिसको moving arcing contact बोलते हैं यह road नीचे से insulated रहती है और उपर से upper contact से connection बनाती है तो इस road के साथ में यहाँ पे लगावा cylinder नीचे की तरब जाएगा लेकिन cylinder के अंदर एक piston लगा रहता है जो एकदम fix होता है और इस cylinder और piston के बीच में SF6 gas बरी रहती है जि सिलेंडर नीचे जाएगा तो piston gas को compress करने लगेगा और gas को compress करके इसका pressure 14.2 kg पर cm2 तक पहुचा देगा जैसे ही है contact एक दूसरे से दूर होंगे तो जबरदस्ट आर्क जनरेट होगी लेकिन piston gas का इतना pressure बढ़ा देगा कि इस nozzle से high speed में pressure से SF6 gas इन दोनों contact के बीच में आने लगेगी SF6 highly electronegative होती है तो यह negative ions में convert होने लग जाएगी जो electron से ज़्यादा heavy है तो इन दोनों contact के बीच में जो arc generate होगी उसको यह खतम कर देगी क्योंकि इसके जो negative ions है वै heavy weight की वज़ए से इसकी mobility को reduce कर देते हैं जिससे जितने भी free electrons है वै move नहीं कर पाएंगे और वह होने देती क्योंकि gas liquid में बदल गई तो फिर तो line break होगी ही नहीं फिलाल circuit breaker को तो बंद कर दिया लेकिन एक risk यहां पर अभी भी बनी हुई है कि इन circuit breaker के contact के बीच में दूरी बहुत कम है इसलिए circuit breaker के बाद में isolator लगा रहता है तो जब हम manually circuit breaker को बंद करते हैं किसी line पर का ज्यादा stress पड़ता है क्योंकि अब तक जो current high speed में flow कर रहा था उसको कोई path नहीं मिलेगा जाने के लिए तो circuit breaker के contact से current वापस पिछे की तरफ reflect होने लगेगा जिस तरीके से high speed में flow होते हुए पानी को हम एकदम से रोक देते हैं तो उसमें पिछे की तरफ waves बनने लगेंग ठीक ऐसा ही current के साथ में होता है और ये current इतना powerful होता है कि generator जो electricity generate कर रहा है उसको भी unstable कर सकता है या फिर किसी transformer को damage भी कर सकता है बहुत सारे devices लगाये जाते हैं पिछे की devices को safe रखने के लिए तो generally जो power transmission line होती है उनको break नहीं किया जाता जब तक कोई emergency condition या कोई जबरदस्ट fault ना हो आपने देखा होगा कि हमारे light चली जाती है लेकिन GSS में anytime available रहती है वह है इसलिए क्योंकि इन line को break करना बहुत challenging काम होता है 132 के विया इससे जितने भी छोटी line से उनको आसानी से break क्या जा सकता है जिनका बड़ी line ओपर कोई खास फरक पड़ता नहीं है अब line को वापस connect करना भी कोई आसान काम नहीं होता जिसको समझने के लिए हमें वापस इसके mechanism पर आना होगा line फिलाल बंद है एक spring unloaded भी हो गई है तो line को close करने के लिए यहाँ पर एक और relay लगी रह पर आया जो अभी भी loaded और यह इस केम को speed में rotate करवाती है केम पिन लिवर फर फोर्स लगाएगी और लिवर वापस इस side वाले spring को load कर देगा जिसे line वापस close हो जाएगी जो spring line को trip करती है उसको सिरफ closing spring ही charge कर सकती है और closing spring को वापस charge करने के लिए side में एक motor लगी रहती है तो circuit breaker के close होते ही है spring को वापस दिरे दिरे load करने लग जाएगी इन circuit breaker का opening और closing time सिरफ 40 to 60 millisecond का होता है और यदि line break होते time आप circuit breaker के पास में खड़े रहते हो तो gas और इसके operation की आवाज आसानी से सुनाई दे जाएगी circuit breaker में जो SF6 gas होती है वह इन boosting के अंदर ही बंद रहती है क्योंकि यह harmful भी है और environment को नुकसान भी पहुंचाती है यहाँ पर लगा meter इसका pressure बताता रहता है तो pressure down होते ही gas की refilling की जाती है जब extra high voltage line को वापस connect करते हैं तो यह transformer के लिए खतरनाक हो सकती है तो इसका भी हमें ख electricity की वज़े से हम हमारे गरों में बहुत अच्छे से enjoy करते हैं लेकिन इसके पिछे जो engineering है वह बहुत ही challenging task है हम आने वाले वीडियो में और explore करते जाएंगे तो इस शीरीज में हमसे जुड़े रहने के लिए चैनल को आप subscribe जरूर से कर लीजिएगा हम आपको कुछ best learning देन में available है thank you